तो जय हिंद साथियों का फिर से स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने परिवार Chhota Trader में। उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे, खुश होंगे। चलिए आज हम निफ्टी और Bank Nifty के बारे में बात करेंगे कि कल की वीडियो में हमने आप सभी को क्या लर्निंग प्रोवाइड कराई थी और आज कैसे क्या देखने को मिला है, सही हुआ है या गलत हुआ है। आज फिर से हम बात करेंगे कि कल के ट्रेडिंग सेशन में कैसे क्या मोमेंटम की संभावनाएं जताई जा सकती हैं। ये वीडियो सिर्फ लर्निंग पर्पज के लिए होती है, आप सभी को पता है। वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो में आगे बढ़ते हैं, आप सभी को लेके चलते हैं चार्ट पे। तो आपको लेके आए हैं चार्ट पे, जहाँ पे हमने निफ्टी बैंक का चार्ट ओपन करके रखा हुआ है। पेन पैड की सहायता से हम आप सभी को यहाँ पे कुछ चीज़ें समझाने का प्रयास की आ, करेंगे। आ, कल के वीडियो में हमने आप सभी को बताया हुआ था कि ये एक रेंज बन रही है। अगर इस रेंज में Bank Nifty, देखिए पहले देख लीजिए फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे ये Bank Nifty का चार्ट लगाया हुआ है। धन के ट्रेडिंग व्यू पे मैं ये चार्ट चला रहा हूँ। धन का ट्रेडिंग व्यू मुझे अच्छा लगता है, आप भी यूज कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। धन में आपको सिर्फ डीमैट अकाउंट ओपन करना होता है। इसको यूज करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अगर उस लिंक से आप डीमैट अकाउंट ओपन करते हैं तो हम आपको अपने Learning Group में भी ऐड कर लेते हैं। मेरा कोई पेड प्रीमियम Telegram Channel नहीं है और ना ही कोई पेड कोर्स है, ना ही कोई पेड टिप देता हूँ, ठीक है। बिल्कुल फ्री चीज़ें हैं, तो इसलिए मेरे नाम से अगर आपसे ऐसे कोई पैसे मांगे तो प्लीज़ पैसे किसी को मत दीजिएगा। मैं किसी से कोई पैसा नहीं लेता हूँ। आप सभी का प्यार ऐसे ही बना रहे, मेरे लिए मार्केट मुझे दे देती है दाल पानी का, ठीक है। चलिए, मैंने दो दिन पहले भी ये 52,025 के आसपास की रेंज मैंने आपको बताई थी कि ये ब्रेकआउट होगी तो फिर नेक्स्ट टारगेट हमें जो है देखने को मिल सकते हैं 52,800 के आसपास में, ठीक है, 820 के आसपास में। तो आज भी आपने देखा और मैंने प्रीवियस डे भी बताया हुआ था, अभी दो दिन से स्टार्ट किया हूँ एनालिसिस वीडियो बनाना, तो यहाँ पर भी आप सभी लोगों ने देखा कि इस तरह से मार्केट रेंज बाउंड हुई। इंटरडे बेसिस पे ये लेवल दिया हुआ था कि अगर इस बॉक्स में रहती है मार्केट तो फिर हमें जो है प्रीमियम डिके या फिर टाइम डिके देखने को मिल सकता है। बात करते हैं इसके ऊपर की, तो इसके ऊपर मैंने टारगेट दिया हुआ था 52,025 के आसपास में एक लेवल। इसको ब्रेकआउट करने के बाद में रिटेस्ट करी है, एग्जैक्ट इसी पॉइंट से फिर से ऊपर की तरफ गई हुई है और अच्छी रैली करती हुई दिखाई दी है। मतलब यहाँ पे पाँच छः सौ पॉइंट्स आप आराम से कैच कर सकते थे। लोग कहते हैं कि Bank Nifty में हंड्रेड पॉइंट्स कैच हो जाएं तो बहुत होता है। मैं कहता हूँ कि 200-300 पॉइंट तो आपको यहाँ पे ऐसे ही देखने को मिल जाते हैं। आप सिर्फ वीडियो ही देखिए, लर्निंग लर्निंग कीजिए, ठीक है। इस वीडियो बनाने का उद्देश्य आप सभी को सिर्फ लर्निंग प्रोवाइड कराना है, किसी प्रकार की बाइंग और सेलिंग की रिकमेंडेशन के लिए वीडियो मैं नहीं बना रहा हूँ। अभी ये 52,820 के आसपास में मुझे रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। ये ब्रेक होता है नहीं होता है, या फिर मार्केट यहाँ से सस्टेन करेगी, नीचे कहाँ तक रिट्रेस कर सकती है, ये सारी चीज़ें फिर रिट्रेसमेंट के लेवल लगा के आप आराम से चीज़ें देख सकते हैं और सीख सकते हैं। फिर रिट्रेसमेंट की अगर वीडियो नहीं देखी है आपको मिल जाएगी, देख लीजिएगा। अब यहाँ पे देखते हैं रिट्रेस करके एक बारी तो ऊपर की तरफ निकल चुकी है, लेकिन ये जो लेवल है ये 38% का लेवल भी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है और एक सपोर्टिंग जोन भी, मतलब यहाँ से मार्केट थोड़ा ही सही लेकिन ऊपर की तरफ गई है। तो एक इंटरडे बेसिस पे ये लेवल मुझे जो है इम्पोर्टेंट दिखाई दे रहा है और ये है fifty two thousand four hundred sixty eight का, ठीक है। यहाँ पे मैं एक मार्क कर लेता हूँ इस तरह से, हॉरिजॉन्टल लाइन रिट्रेसमेंट का लेवल है। अब जैसे सॉरी ये कहाँ गया, हाँ लगा हुआ है, ठीक है, कोई बात नहीं। जिस प्रकार से मैंने एक ये रेंज बनाई हुई थी उसी प्रकार से हमारी ये एक रेंज क्लियर हो गई है। मतलब कल अगर इस रेंज में रहती है fifty two thousand four hundred sixty eight के आसपास से, तो हमें fifty two thousand eight hundred twenty, समझ में नहीं आ रहा तो मैं बोल भी रहा हूँ, आप लोग नोट कर सकते हैं, अपने चार्ट पे ड्रा कर सकते हैं, कल क्या होता है ये चीज़ें आप सभी देख सकते हैं। इसको ब्रेक डाउन करने के बाद में नीचे का जो सपोर्टिंग लेवल होगा फिफ्टी टू थाउजेंड का ही होगा, ठीक है। इसको ब्रेकआउट करती है तो बता देते हैं एक बारी, अगर आप सभी रेगुलर वीडियो देखते हैं तो आप सभी खुद भी सीख सकते हैं कैसे क्या होने हैं। nifty 50 में भी अभी आप सभी को बताने वाला हूँ, वो भी वीडियोस देखिएगा, अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, मतलब उसमें भी अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिला है। अब ये लेवल हम कैसे निकालते हैं ऊपर की साइड में, जैसे कोई सपोर्ट या रेजिस्टेंस ना मिले या फिर कोई कन्फ्यूजन हो तो हम ट्रेंड बेस्ड फिब एक्सटेंशन का टूल सेलेक्ट कर लेते हैं इस तरह से। Fifty three thousand two hundred के लेवल ऊपर की साइड में फिफ्टी थ्री थाउजेंड, ठीक है, इस तरह से देखते हैं कल क्या होता है। ये हो गया bank Nifty का लेवल, आप भी लगा सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं अच्छे से। कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं, विद इन और हम आप सभी के कमेंट का रिप्लाई भी करते हैं। Learning Group का सीन ये है कि Learning Group में अगर आप आते हैं तो हम आप सभी से कनेक्ट रहते हैं, कनेक्ट होंगे और कनेक्ट रह के आप सभी को लर्निंग प्रोवाइड कराएंगे। वन टू वन मैं भी मिलता हूँ और जो बंदे हमारे साथ जुड़े हुए हैं और जो नए जुड़ रहे हैं सभी हमारे साथ हैं और रहेंगे भी, ठीक है। किसी से कोई चार्ज नहीं लिया जाता है, सिर्फ आपको करना क्या होता है, परमानेंट हमारे साथ जुड़े रहना होता है। लाइक और सब्सक्राइब अच्छी लगी हो तो कीजिए, अदरवाइज कोई सजेशन हो कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। आ, मैं खुद आप सभी के कमेंट्स रीड करता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट nifty 50 की भी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, take care, bye bye, all of you.